Hello guys, welcome to my channel. ऐसे बहुत ही कम Influencers हैं जो जेन्युइन हैं। मोस्टली व्लॉगर्स, Influencers अपनी ऑडियंस को मिसलीड ही करते हैं। इस वीडियो में हम दीपिका और Saba Ibrahim की बात करेंगे। एक स्किन केयर क्लिनिक है इब्राहिम्स, वहाँ पे हमेशा जाते हैं। दीपिका और सबा तो वहाँ पे जाती ही रहती हैं और दोनों दुनिया भर के facial treatments, facials, skin treatments करवाती हैं। अक्टूबर के एक व्लॉग में दीपिका ने अपने फेस पे कपिंग ट्रीटमेंट करवाया था और आरएफ स्किन टाइटनिंग करवाई थी। जब आप प्रेग्नेंट हो तो किसी भी तरह के लेजर ट्रीटमेंट को अवॉइड करना चाहिए। अक्टूबर में उस टाइम Dipika pregnant थी, लेकिन दीपिका को अपनी प्रेगनेंसी के बारे में पता था कि नहीं, वो डिबेटेबल है। अगर दीपिका को नहीं भी पता था अपनी प्रेगनेंसी के बारे में, लेकिन वो उस टाइम पे कंसीव करने की कोशिश तो कर ही रही थी, फिर तो दीपिका को ये वाली लेजर ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं करवानी चाहिए थी। प्रेग्नेंट वुमेन, उनको लेजर ट्रीटमेंट से दूर रहना चाहिए। इतनी इररिस्पॉन्सिबल ना तो दीपिका ने खुद कोई प्रिकॉशन ली और ना ही अपनी ऑडियंस को इसके बारे में बताया। मैडम को लेजर ट्रीटमेंट करवाना इतना जरूरी भी नहीं था, लेकिन स्पॉन्सर्ड एड जो थी तो पैसे के लिए तो कुछ भी करेंगे ये लोग। कपिंग ट्रीटमेंट और स्किन टाइटनिंग के बाद रिंकल्स वगैरह दिखाई नहीं देते क्योंकि स्किन टाइट हो जाती है। ऐसी और पता नहीं कितनी ही facial treatments करवाने के बाद दीपिका और सबा दोनों facial products बेचती हैं, ये क्लेम करके कि देखो इनको यूज करके मेरा फेस कितना फ्रेश और रिंकल फ्री लग रहा है। लेकिन कपिंग ट्रीटमेंट और स्किन टाइटनिंग मेंशन करना भूल जाती हैं और ऑडियंस को लगता है कि वाह क्या स्किन है, और वो लोग इनके द्वारा बेचे जाने वाले प्रोडक्ट्स बाय कर लेते हैं। कुछ हफ्ते पहले दीपिका ने नाइट सूट्स प्रमोट किए थे इतनी प्रेज करते हुए, लेकिन अभी तक एक भी नाइट सूट नहीं पहना है। इतने सारे सूट्स के कपड़े खरीद लिए हैं जमील भाई से सिलवाने के लिए, तो पहनने जमील भाई के सिलाए हुए कपड़े ही हैं, लेकिन लोगों को बोलना है कि ये वाले नाइट सूट्स पहनो। सबा स्किन पे लेजर करवा के हेयर रिमूवल क्रीम्स प्रमोट करती है। या तो इसका लेजर ट्रीटमेंट बेकार है, नहीं तो फिर ये झूठ बोल के हेयर रिमूवल क्रीम्स बेचती है। इनकी ऑडियंस को रियली इन सब चीजों के बारे में सोचना चाहिए। और प्लीज अगर आप इनके या किसी भी और इन्फ्लुएंसर के प्रमोटेड प्रोडक्ट्स बाय करते हैं तो अपनी रिसर्च खुद कर लें। That's all for now. Thanks for watching. Please like, comment and subscribe to my channel.